Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आप सबको पता है 2023 का प्रोसेस जो है वो अभी ख़त्म हो चुका है, फाइनल रिजल्ट भी आया है, स्कोर कार्ड भी आया हुआ है, कट ऑफ, ये सारी चीज़ें हमें पता है। अभी एक्चुअली जो रैंक लिस्ट है वो RBI की तरफ से ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं होती है, लेकिन कुछ लोग आरटीआई फाइल करते हैं। मैंने भी एक दो स्टूडेंट्स को कहा है आरटीआई फाइल करने को, जैसे ही वो पूरा लिस्ट आ जाएगा उसके बाद हम उसका एनालिसिस करेंगे। लेकिन अभी हमारे जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं उनमें से कुछ लोगों की मार्कशीट हमारे पास है, तो उसके बेसिस पे हमने ये एनालिसिस किया। और ये एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हज़ारों लोगों के दिमाग में ये डाउट होता है कि sir is there any correlation between interview and phase two marks. तो ये अगर आपने देखा होगा कि कुछ लोग बीच में बोल रहे थे कि सर उनके पास हमारे फेज़ टू के मार्क्स होते हैं, लेकिन मैंने आरटीआई फाइल किया था और वहाँ पे उन्होंने क्लियरली बताया था कि जो इंटरव्यू पैनल होता है उनके पास फेज़ टू के मार्क्स नहीं होते। ये आरटीआई का इन्फॉर्मेशन है, तो ये सही है, तो हमें इस पर भरोसा रखना है। तो अभी मैंने कुछ यहाँ पे एक ट्रेंड ऑब्जर्व किया है कि फेज़ टू में one of the highest marks मिले हैं एंड इंटरव्यू में वन ऑफ the lowest है। मतलब फेज़ टू में बहुत अच्छा स्कोर किया है लेकिन इंटरव्यू में सबसे कम है। और उल्टा भी हुआ है, उल्टा भी हुआ, यानी कि फेज़ टू में one of the lowest mark है एंड इंटरव्यू में one of the highest marks है। तो इसमें कुछ रिलेशन है या नहीं है, तो ये हम सारा यहाँ पे स्टडी करेंगे। ये करने का पर्पज़ ये एक ही है कि आपके दिमाग में कोई डाउट ना रहे। ये जो एनालिसिस का दौर है और कुछ एक आठ दस पंद्रह दिन चलेगा, उसके बाद आपको पीछे जो कुछ भी हुआ उसको बिल्कुल नहीं देखना है, आगे देखना है। क्योंकि आपको पता है जब हम गाड़ी चलाते हैं तो हमारे पास एक सामने वाला बड़ा स्क्रीन होता है, यानी कि जो विंडो होती है वहाँ से हम देखते हैं, ठीक है, फ्रंट वाला, और उसके बाद पीछे एक मिरर होता है जो वहाँ पे आपको दिखता है। तो बड़ा वाला है वो सामने देखने के लिए, छोटा पीछे देखने के लिए, यानी कि हम जब गाड़ी चलाते हैं तो हमें फ्यूचर में देखना है। तो ये पास्ट है, ये भी ज़रूरी होता है, लेकिन इसके पीछे ज़्यादा नहीं पड़ना है, ठीक है। मैं और दो चार यहाँ पे वीडियो बनाऊंगा, जैसे ही पूरा आ जाएगा उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते रहेंगे, क्योंकि हमारा टारगेट अभी 2024 का एग्जाम है। चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी देखिए ये आ, मैंने आपको पहले बार बात बताया है, जनरल का कट ऑफ है 169, मैंने भी यही प्रिडिक्ट किया था। और ये one of the lowest cut off है phase one, phase two and interview का, ये फेज टू का cut off and final cut off, ठीक है। पिछले अगर छः सात साल का आप देखेंगे तो ये आप यहाँ पे एनालिसिस देख सकते हैं। उसके बाद ये हमारी अभी नई बैच है, हमारे 70 स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। नई बैच फोर्थ बैच चालू होने वाली है शाम को आठ बजे, ठीक है। ये इसका प्लान है, आप ये सारा देख सकते हैं। हमारा कोर्स से कितना आया है क्वेश्चन वो भी यहाँ पे हम देख सकते हैं। और ये हमारी सारी फैकल्टीज है, इसमें कुछ RBI के एक्स ऑफिसर्स भी है। तो चलो अभी वीडियो के जो थंबनेल है उसके टॉपिक पे आते हैं। तो इंटरव्यू का हमारे टोटल 70 स्टूडेंट्स है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का क्या है, जैसे रोल नंबर लिखते हैं या डेट ऑफ बर्थ है उसमें आ, मतलब मैच नहीं हो रहा था, कुछ लोगों का डेटा फाउंड नहीं आ रहा था, उसके वजह से 62 लोगों का डेटा है यहाँ पर, बाकी कुछ लोगों का हम रिट्रीव करने का ट्राई कर रहे हैं।
तो अभी जो 62 लोगों का डेटा है ये भी एक सफिशिएंट नंबर है। तो ये जो स्टूडेंट्स है सिलेक्टेड ixamBee के, इनका इंटरव्यू का एवरेज है 52 मार्क्स एंड फेज 2 का एवरेज है 79 मार्क्स। ठीक है, ये याद रखिए एवरेज, और ये इसमें सारे कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं। तो इंटरव्यू का एवरेज 52 है, फेज 2 का एवरेज 179 है। अभी देखिए इसको मैंने दो तरीके से अरेंज किया, एक तो मैंने फेज 2 का स्कोर हाईएस्ट से लोएस्ट लगाया हुआ है एंड उसके बाद दूसरे स्लाइड में मैंने इंटरव्यू का स्कोर हाईएस्ट से लोएस्ट लगाया, तो यानी कि आप एनालिसिस कर पाएंगे। अभी देखो ये चार स्टूडेंट हम पकड़ेंगे कि one of the highest marks है इनको, 200 के ऊपर, 195, 196, और इनको देखो इंटरव्यू में कितने मार्क्स है, 52 का तो एवरेज है, ठीक है, 44 मार्क्स मिले हैं, 45 मिले हैं, 31, 31 तो one of the lowest marks में से, यानी कि आप फेज 2 में one of the highest marks ले रहे हो और इंटरव्यू में one of the lowest mark ले रहे हो। ठीक है, ये एक पैटर्न हमने देखा है यहाँ पे। बाकी आप सारे लोगों का देख सकते हैं कि उनको फेज 2 में कैसे मिला है। अगर कोई कोरिलेशन करने का ट्राई करेंगे, आपको पता है कोरिलेशन आप निकाल सकते हैं, कोई कोरिलेशन नहीं यहाँ पर, कोई कोरिलेशन नहीं है, किसी को भी किसी टाइप के मार्क्स मिल सकते हैं क्योंकि अलग-अलग इवेल्युएशन होता है। फेज 2 के मार्क्स का आपका जो परफॉर्मेंस है फेज 2 पे, उसके बेसिस पे आपको मार्क्स मिलेंगे, और इंटरव्यू के परफॉर्मेंस बेस के इंटरव्यू के मार्क्स मिलेंगे। ये दो अलग-अलग स्किल है। कोई ऐसा हो सकता है कि जो बात करने में स्मार्ट है लेकिन लिखने में स्मार्ट नहीं है, उल्टा भी हो सकता है जो लिखने में स्मार्ट है बात करने में नहीं है। तो अलग-अलग टाइप की पर्सनैलिटीज, अलग-अलग टाइप का इंटेलिजेंस आपको दिखाई देगा। यानी कि ये जो दो अलग-अलग इवेल्यूशन है इसमें कोई कोरिलेशन नहीं है, यहाँ पे हम एक्चुअल नंबर देख रहे हैं। तो ये आपको पता चला कि फेज 2 में one of the highest marks है एंड इंटरव्यू में one of the lowest marks है। अभी देखो यहाँ पर, ये देखो इनको 68 one of the highest marks में से है, ठीक है, 68 इस बार बहुत कम लोग ऐसे कि इतने मार्क्स मिले, 68 मार्क्स है। एंड यहाँ पे देखिए, मतलब हमने वहां पे टॉपर देखा था 200 के ऊपर, और यहाँ पे देखिए यानी कि फेज 2 में कितने मार्क्स है, सिर्फ 151 एंड इंटरव्यू में वन ऑफ द हाईएस्ट। ये इसलिए हुआ क्योंकि उनका फेज 2 का जो स्किल होगा वो अच्छा नहीं होगा, टाइपिंग स्पीड अच्छी नहीं होगी, लिखने की स्किल अच्छी नहीं हो, लेकिन इंटरव्यू में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। तो ये जो दो अलग-अलग स्किल है, ये जो अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग लोगों से चेक किया जाता है, इसलिए इसमें कोई कोरिलेशन आपको दिखाई नहीं देगा। ये मैंने देखा। अभी इसी डेटा को हम थोड़ा सा अलग तरीके से देखते हैं। अभी देखो ये मैंने क्या किया है, ये इंटरव्यू के मार्क्स मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर से लगाए। अभी देखो 72 मार्क्स यहाँ पे, उसके बाद 68, 68, ये पकड़िए आप, यहाँ पे हमारे जो एग्जाम के ये हाईएस्ट 3 स्कोरर है, लेकिन इनका फेज 2 का स्कोर कैसा है, ये देखो 179 एवरेज है, एवरेज से कम है इनको, और इनको तो लोएस्ट है, हमने देखा वो, मतलब इंटरव्यू में आप हाईएस्ट स्कोर कर रहे हो लेकिन फेज 2 में आपका लोएस्ट है या फिर आप बिलो एवरेज है, एवरेज 179। तो ये अभी दूसरे तरीके से देखते हैं, यहाँ पे देखो ये जैसे 24 मार्क है, यहाँ पे 175 है, यहाँ पे 31 है, यहाँ पे 200 मार्क है। ये भी देखिए ये 203 है, 195, लेकिन यहाँ पे 45 एंड 44 मार्क्स मिले। ये one of the highest marks है और ये आपके एवरेज से भी कम है। यानी कि आपका जो स्किल है वो अलग-अलग टाइप का स्किल है। आपका एमसीक्यू सॉल्व करने का स्किल अलग है, डिस्क्रिप्टिव पेपर लिखने का स्किल अलग है एंड इंटरव्यू देने का स्किल अलग है। तो कभी-कभी क्या होता है कि आपका ऐसा कोई नहीं होता कि जिसका सारे स्किल अच्छे हैं। अब अभी मैं ये जो मार्क्स है ना, इसका भी बाइफर्केशन करके एनालिसिस करूंगा। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ईएसआई में ऑब्जेक्टिव में सिंगल डिजिट मार्क मिले, 7 मार्क, 8 मार्क, 9 मार्क, स्टिल उनका सिलेक्शन हुआ है क्योंकि उनका डिस्क्रिप्टिव अच्छा होगा। तो आपके देखो एक ऑब्जेक्टिव का स्किल है, ऑब्जेक्टिव, एक डिस्क्रिप्टिव का स्किल है एंड एक आपका इंटरव्यू का स्किल है। आपको तीनों लेवल पे काम करना है। और कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं कि जो तीनों लेवल पे एवरेज है, एवरेज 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 मार्क आके सिलेक्शन हो गया, या यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त है, यहाँ पे थोड़ा सा वीक है, यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त है। कुछ ना कुछ आपका एक अबो एवरेज होना चाहिए और बाकी दोनों एवरेज रहेगा तो भी चलेगा। या कोई एक बहुत एक्सेलेंट है, जैसे ये देखो यहाँ पे ये बहुत एक्सेलेंट है, यहाँ पे कमी आ गई, यानी कि आपको सारे एंगल से काम करना पड़ेगा तभी आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। अभी ये ब्रॉड लेवल का एनालिसिस है और मेरा ये कंक्लूजन है कि यहाँ पर कोई कोरिलेशन नहीं है कि आपके जो फेज टू के मार्क्स है और इंटरव्यू के मार्क्स है, ये अलग-अलग स्किल है, अलग-अलग, अ, लोग यहाँ पे चेक करते हैं। और ये हम नहीं कह सकते कि जिसका अगर डिस्क्रिप्टिव आंसर राइटिंग अच्छा है तो उसका ऑब्जेक्टिव भी अच्छा होगा, जिसका ऑब्जेक्टिव अच्छा है उसका इंटरव्यू भी अच्छा होगा। तो ये तीन अलग-अलग स्किल है, आपको इस पर वर्क करना है, यानी कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। और आपको अगर आ ixamBee का कोर्स यहाँ पे ज्वाइन करना है, देखो मैं अभी हमारे जो स्टूडेंट है जिन्होंने अलग-अलग सब्जेक्ट में अच्छे स्कोर किए उनका भी एनालिसिस मैं वहाँ पे दिखाऊंगा। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.